आर्पी भारत केवल खबरें और कुछ नमश्कार मैं गूँ अंचली आर्पी भारत मैं आपका स्वागत करती हूँ तो चलिए शुरात करते हैं आज की इसी खास खबर से दर्भंगा में 9 दिसंबर को हुए सोना लूट कांड का तार बेगु सराय से जुड़ गया गया है लूट कांड के संबंध में मिलें इंपूट के आधार पर शुकर वार की शाम पटनाएस टियाफ की टीम एवाम S.I.T. की टीम दर्भंगा एवाम बेगु सराय के साथ केरी गंज सोनार पट्टी में आते ही हड़कंप मच गया थे पुलिस टीम सीधा जगदमभा जुएलर से पहुंची और दुकान माले केवं स्टाफ को कबजे मिले कर पूछताच और च्छा पिमारी करना शुरू कर दिया करीब तीन घंटे से पुलिस टीम पूछताच करने के साथ साथ सभी स्वण आभूशनों की जांच परतार कर रही है जानकर कैनुसार इस दौरान कुल इसको लूटे गए स्वण आभूशन मिले हैं हलाकि छापिमारी जारी रहने के करन इस संबंद में कोई कुछ बोलने को तयार नहीं है लेकिन बताया जा रहा है कि उक्त दु सोना के साथ एक महिला समयत साथ लोगों को गिरफतार किया था जिसके बाद मिले इंपूट के आधार पर पूरी टीम बेगु सराय पहुची टीम को इंपूट मिला था कि दर्भंगा में लोटे गए सोना में से कुछ आभूशन यहां भी बेचे गए तथा बेचने वाले माजगदंबा जोलर्स के मालिक विजए कुमार वर्मा उसके पोत्रविकी कुमार वर्मा एवं एक अन्या स्टाफ का नाम बताया था इसी के आधार पर पुलिस ने च्छा पिमारी की तो सफलता हाथ लगी है बेगु सराय से मोहमद नभी आलम के रिपोर्ट खुछ सोना भी बरामत हुआ है कितना सर यह दिया जैंग लगक चार सुपर है कितने देर तक च्छा पिमारी चली है चली है जिसमे आप आया देखिंग क्या है तो हमके लुटा रहा है बर रंगा कर बता है रहे सर दमदाब निर्मान का भरोसा लालिस्टी टीम्टी वजबूती का